आज हम सीखेंगे पादप के सरल्स था ये उतक के बारे में पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि पादप उतक, विभज्यो उतक यानि मेरिस्टमेटिक टिशू की कोशिकाएं जीवन भर विभाजत होती रहती है किन्तु जैसे ही ये बढ़ती और परिपक्व होती है धीरे धीरे इनके गुणों में परिवर्तन होता है पूर्ण वृद्धी के बाद यह कोशिकाएं एक निश्चित स्थान पर एक विशिष्ट कार्य करने लगती है और विभाजत होने की शक्ती खो देती है कोशिकाओं का एक विशिष्ट कार्य करने के लिए स्थाई रूप, आकार और कार्य लेने के क्रिया को विभेधि करन यानी differentiation कहते हैं ऐसी कोशिकाएं स्थाई उतक का निर्मान करती है पादप के ऐसे उतक, जिसकी कोशिक पूर्नतोह परिपकव है, जो विभाजत नहीं हो सकती, स्थाई उतक यानि Permanent Tissue कहलाते हैं. स्थाई उतक दो प्रकारके होते हैं। सरल स्थाई उतक, यानि Simple Permanent Tissue और जटिल स्थाई उतक, यानि Complex Permanent Tissue चलिए पादप के सरल स्थाई उतक को विस्तार से जाने पादपों की सबसे बाहरी परत कोशिकाओं की एक ही परत से बनी होती है यह परत एपिडर्मिस कहलाती है एपिडर्मिस के नीचे कोशिकाओं की कुछ परते होती है जिसे सरल स्थाई उतक कहते है ऐसा उतक जो केवल एक ही प्रकार की स्थाई कोशिका से बना होता है जो एक जैसा कार्य करती है सरल स्थाई उतक कहलाता है कार्य के अनुसार सरल स्थाई उतक को पैरन कायमा, कोलन कायमा और स्कैरन कायमा में वर्गिकरित किया गया है पैरन कायमा कोशिकाओं के कुछ परते मूल बंधन उतक बनाती है जिसे पैरन कायमा कहां जाता है पादप में पैरन कायमा सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला सरल स्थाई उतक है यह उतक पतली कोशिका बित्ती वाली जीवित कोशिकाओं से बना हुआ होता है यह कोशिकाय, प्रायह, बंधन मुक्त यानि लूसली पैक्ड होती है तथा इनके बीच काफी रिक्त स्थान होता है पैरंकायमा लगबख पादप के सभी अंगों में पाया जाता है जैसे जड़े, तना, पत्तिया, फूल, फल और बीज यह पादप को सहारा प्रदान करने और भोजन के भंडारन का कार्य करता है तथा तहनियों और जड़ों में उपस्थित पैरंकायमा जल और पोशक ततों का भी भंडारन करता है इसलिए इन कोशिकाओं में बड़ी रसधानी होती है पेरनकाइमा पादप को सुरक्षप्रदा नहीं करता है कुछ पेरनकाइमा उतकों की कोशिकाओं में क्लोरोफिल भी उपस्थित होता है ऐसे पेरनकाइमा उतक को हरित उतक यानि क्लोरनकाइमा कहां जाता है यह उतक प्रकाश संसलेशन यानि फोटो सिंदोसिस के क्रिया संपन करते हैं इसी तरह पैरन काइमा का ऐसा उतक जिसकी कोशिकाओं के बीच में हवा की बड़ी गुहिकाएं उपस्थित होती है एरन काइमा कहलाता है हवा की गुहिकाएं पादप को जल में उतराती है यानि की तैरने में मदद करती है इसलिए जलिय पादपों में एरन काइमा उपस्थित होता है कोलन काइमा इसी प्रकार पुर्णवृत्त में अन्यस्थाई उतक कोलनकायमा उपस्थित होता है कोलनकायमा उतक के कोशिकाए जीवित और लंबी होती है तथा इनमें सेलुलोस और पेक्टीन होता है जिसके कारण कोनों पर कोशिकाओं की बित्ती अर्नियम में धंग से मोटी होती है और इनके बीच रित्तस्थान बहुत कम होता है कोलन काइमा उत्तक की कोशिकाओं के कोनों में लिगनन उपस्थत होता है कोलन काइमा पादपों को लचीलेपन का गुण प्रदान करता है जिसके कारण पादप के कुछ भाग जैसे तना और पत्तिया आसानी से बिना तोटे मुड़ पाते हैं तथा यह पोधों को यांत्रिक सहारा भी प्रदान करता है स्क्लेरन काइमा पादपों के तने, पत्तियों की शिराओ, बंडल सन्वहन के पास तथा फलो और बीजों के कठोर छिलके में स्क्लेरन काइमा उतक उपस्थित होता है इसकी कोशिकाए मृत, लंबी और पतली होती है तथा इनकी भित्ती में लिगनिन उपस्थित होता है मोटी होती है और कोशिकाओं के भीतर कोई आंतरिक स्थान नहीं होता है इसलिए स्क्लेरन कायमा पाधब को कठोर और मजभूत बनाता है तथा स्क्लेरन कायमा पाधब को सुरक्षप्रदानगळता है चलिए अब эпigramis की बात करें तो epidermis पादप की सबसे बाहरी एक कोशिक्य या मोटी परत होती है पादप की संपूर्न सतह epidermis से ढकी होती है epidermal कोशिकाएं पादप की बाहरी सतह पर मौम जैसी जल प्रतिरोधी परत का निल्मान करती है जो पादप की यांतरिक आगात और परजीवी कवक से रक्षा करती है एपिडर्मिस के परत अच्छिन न होती है और एपिडर्मल कोशिकाओं के बीच में अंतर कोशिकिया स्थान नहीं होता ज्यादातर एपिडेर्मल कोशिकाएं चप्ती होती है तथा इनकी बहाईय एवं पाशो वित्तिया आंतरिक वित्ती से मोटी होती है मरुस्थल पादपों की एपिडेर्मिस मोटी होती है और इसमें क्यूटीन का लेप होता है क्यूटीन जल अवरोधक रसायनिक पदार्थ है जो पादप को जल के क्षय से बचाता है पत्यों की एपिडर्मिस में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिनने स्टोमैटा कहा जाता है स्टोमैटा को वरुक के आकार की दो कोशिकाएं गेरे हुए होती है जिनने रक्षी कोशिकाएं यानि गाड़ सेल्स कहा जाता है स्टोमैटा और रक्षी कोशिकाएं गैसों का आदान प्रदान और वाशपोथ सर्जन यानि ट्रांस्पिरेशन की क्रिया करते हैं इसी प्रकार जड़ों में उपस्थित एपिडर्मल कोशिकाएं जड़ को सोखने का कार्य करती है इन कोशिकाओं में बाल जैसे प्रवर्ध होते हैं जिससे जड़ों की कुल अवशोशक सतह बढ़ जाती है इसके कारण जड़ों की पानी सोखने की शम्ता बढ़ जाती है पादब की आयू बढ़ाने के लिए उसके बहाये सुरक्षात्मक उतकों में परिवर्थन होते हैं जैसे तन्य के कोटेक्स में दूतिक विभज्यों तक यानि पाश्व विभज्यों तक की एक परत उपस्थित होती है जो कौर्ख कोशिकाओं के परतों का निर्मान करती है यह कोशिकाय मृत होती है और इनके बीच अंतह कोशिकी स्थान नहीं होते हैं तथा इनकी भित्ती में रसायनिक पधार्थ सुबरीन होता है जो पादब को हवा और जल प्रतिरोधी बनाता है इस प्रकार आज हमने सिखा पादब के सरल्स था ये उतक के बारे में झाल